चलो दोस्त, हाँ, good evening, welcome back to my channel kkg classes। हम क्या बोले, आपको कुछ समझ में आया? नहीं ना आया, कोई दिक्कत नहीं। जय हिंद दोस्त। और आज का लेक्चर हमारा है class 12th की chemistry। आज का लेक्चर class 12th की chemistry में 100 महत्वपूर्ण जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो सीरीज चल रहा है उसी को आगे बढ़ाते हुए आज का क्लास है। मेरे मित्र आपको बता दें कि पूरे chemistry पढ़ना तो बहुत सारा टॉपिक है, बहुत सारा टॉपिक पढ़ना है, पोथा के पोथा पढ़ना है, लेकिन पूरे एग्जाम जब दोगे तो पोथा के पोथा नहीं आता है, मात्र आपको 10 शॉर्ट क्वेश्चन और 3 लॉन्ग क्वेश्चन का ही जवाब देना होता है। ऑब्जेक्टिव का पोर्शन अलग होता है, ऑब्जेक्टिव वही पढ़ाई नहीं हो रहा है, सब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है ना। तो आपको ऐसे पूछेगा 10 से 20 शॉर्ट, शॉर्ट क्वेश्चन और 6 लॉन्ग क्वेश्चन, उसका आधा आधा जवाब देना है। तो जवाब देना है, उसी को तैयारी करना है, एक्स्ट्रा पूछता बात के छोड़ दो। तो 10 शॉर्ट क्वेश्चन कैसे क्लियर हो पाएगा, तो उसके लिए आपको पूरे बुक पढ़ने की जरूरत नहीं, मात्र 100 लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर पढ़ लीजिए, काम क्लियर हो जाएगा। और यह 100 ऐसे सेलेक्टेड क्वेश्चन होता है, पूरे एक्सपीरियंस के साथ हम 8 साल से पढ़ा रहे हैं, पूरे एक्सपीरियंस इसमें झोंक कर आप सेलेक्ट करते हैं। मेरे मित्र इसका पीडीएफ नोट्स रेडी है, लेने के प्रयास कीजिएगा। जिसका लेक्चर नंबर 9 है, यानी कि यह 100 क्वेश्चन में से मैं 80 क्वेश्चन ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, 80 क्वेश्चन को ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, उसको जरूर पढ़ने के प्रयास कीजिएगा। और इससे पहले वाला लेक्चर जो भी है सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है। चलो लेक्चर को शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। चलो तो सबसे पहला क्वेश्चन इस लेक्चर का आता क्या है। अब बोलोगे सर 81 नंबर क्वेश्चन कहाँ से आ गया, क्वेश्चन नंबर 1 होना चाहिए। मेरे मित्र आपको जस्ट बताया मैंने लेक्चर नंबर 9 है, क्योंकि लेक्चर 8 तक ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, तो हर लेक्चर में 10 क्वेश्चन पढ़ाते हैं, तो आपको 8 लेक्चर तक ऑलरेडी 80 क्वेश्चन पढ़ा चुके हैं। 81 नंबर क्वेश्चन है कि लेड स्टोरेज बैटरी या संचायक बैटरी से आप क्या समझते हैं। मेरे मित्र आपसे एक बार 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 एग्जाम में पूछता है कि द्वितीयक सेल कौन है, तो वहां पे ऑप्शन देता है लेड संचायक सेल या लेड स्टोरेज बैटरी। संचायक और स्टोरेज का हिंदी है, स्टोरेज को संचायक कहते हैं हिंदी में। तो लेड स्टोरेज बैटरी हमारा द्वितीयक सेल होता है। तो द्वितीयक सेल का काम क्या है, उसको बार बार चार्ज करना और फिर से उपयोग करना। जैसे कि मोबाइल की बैटरी, इमरजेंसी लाइट की बैटरी और ट्रक की बैटरी, जो भी बैटरी जो चार्ज करके बार बार उपयोग कर सकते हो। कुछ बैटरी ऐसा होता है जिसको एक बार चार्ज कर किया हुआ होता है, एक बार उपयोग कर लें, डबल उपयोग नहीं कर सकते। जैसे घड़ी की बैटरी, रिमोट की बैटरी, जो हमारे पास अभी बहुत सारा रिमोट भी पड़ा हुआ है, मैं आपको बता दूं, इस सब का जो बैटरी होते हैं, इस सब का बैटरी या प्राइमरी सेल होते हैं, प्राथमिक सेल होते हैं। इसकी रेडॉक्स अभिक्रिया बार बार नहीं होती है, केवल एक बार ही होती है, ठीक है ना। और द्वितीयक सेल जो हमारा लेड संचायक सेल है, इसकी अभिक्रिया बार बार होती है और इसको बार बार चार्ज करके, बार बार अभिक्रिया कराकर हम इसको बार बार उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है ना। तो लेड स्टोरेज बैटरी क्या समझिए, वैसे बैटरी जिसे लंबे समय तक बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है, लाया जा सकता है। मैंने जस्ट बताया लेड संचायक सेल होता है।
लंबे समय के लिए मोबाइल के बैटरी देखते हो पांच पांच साल तक चलता है, छह छह साल तक चलता है, उसके बाद वो खराब होना शुरू होता है, क्योंकि वह द्वितीयक सेल है, लेड स्टोरेज बैटरी ही है, वो संचायक सेल है, क्योंकि उसको बार बार उपयोग कर सकते हो आप। तो याद रखना लेड स्टोरेज बैटरी या संचायक सेल क्या है, तो वैसे बैटरी जिसे लंबे, यानी कि वैसे सेल जिसे लंबे समय तक बार बार उपयोग में लाया जा सकता है, जिन्हें हम पुनः आवेशित किया जा सकता है। आवेशित मतलब चार्ज, हम बार बार उपयोग करते हैं चार्ज चार्ज चार्ज, भाई उनको हिंदी जो होता है चार्ज का आवेश होता है, ठीक है ना। तो याद रखना जिसे हम पुनः पुनः क्या कर सकते हैं, चार्ज मतलब आवेशित कर सकते हैं, चार्ज कर उपयोग में लाया जा सकता है, यानी कि आवेशित कर उपयोग में लाया जा सकता है, संचायक सेल या संचायक बैटरी कहलाता है। तो ये डिफिनेशन क्लियर होगा, इससे इजी डिफिनेशन कहीं नहीं मिलेगा। तो सिंपल लिखोगे आप, वैसे बैटरी जिसे हम लंबे समय तक बार बार उपयोग ला सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, और उसे जिसे हम पुनः आवेशित कर सकते हैं, पुनः चार्ज करके बार बार उपयोग में ला सकते हैं, आपको लेड स्टोरेज बैटरी या लेड संचायक सेल कहलाता है। फिगर में भी आप बनाना चाहो तो फिगर बना सकते हो, कुछ दिक्कत नहीं है। इसमें बेसिकली आपको इसमें भरा होता है, यहाँ पे एसओ फोर भरा होता है, ठीक है ना, एच टू एसओ फोर, जिसमें बार बार अभिक्रिया होता है, और यहाँ पे पीबी और पीबी ओ टू भरा होता है, पीबी ऑक्साइड और पीबी भरा होता है, लेड भरा होता है और लेड ऑक्साइड भरा होता है, और आराम से फिगर बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलिए, देखो समय लगेंगे उसी क्वेश्चन पढ़ाने में, लेकिन याद रहे उसको क्वेश्चन के क्लियर हो जाएगा। अब पूछेगा लेड स्टोरेज बैटरी क्या है, तो जरूरत नहीं, मेन जो डिफिनेशन लिखा वैसा ही लिखिए, आप इधर उधर करके लिख सकते हो, जो आपको मन में आया। क्या आएगा मन में, तो वैसे बैटरी जिसको हम बार बार प्रयोग में ला सकते हैं, जिन्हें हम पुनः चार्ज करके बार बार उपयोग में ला सकते हैं, बस डिफिनेशन तैयार है। समझ रहे हो? देखो डिफिनेशन याद करने का पॉइंट बनाओ, पॉइंट वाइज याद करोगे सटासट याद हो जाएगा। चलिए, और ये सब पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। अगर अभी कुछ नहीं पढ़े हो, अच्छे नंबर लाना है तो आपके लिए 400 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, 100 शॉर्ट क्वेश्चन और 20 लॉन्ग क्वेश्चन, यह आंसर आपको मिल रहा है, जिसे आप याद करने के लिए मात्र 20 दिन की आवश्यकता है। यह पूरे सब्जेक्ट का इतना इतना क्वेश्चन मिलेगा, इसे लेना चाहे नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट फटाक से कीजिएगा, और 20 नंबर मतलब 20 दिन में पूरी तैयारी हो जाएगा 80% प्लस का, यानी कि 400 प्लस इजी तरीका से करना है तो यह आपको इतना क्वेश्चन पढ़ लो, गारंटी के साथ आ जाएगा। क्वेश्चन क्या है, उदासीनीकरण ताप को परिभाषित करें। उदासीनीकरण ताप क्या है? देखो जैसे कि हम क्या करते हैं, गर्म पानी और बर्फ, बर्फ ठंडा होता है, बर्फ और गर्म पानी जब डालेंगे तो कुछ ऐसा होगा कि वह ऑटोमेटिक नॉर्मल हो जाएगा, ठंडा पानी हो जाएगा। नॉर्मल पानी और ठंडा पानी में दोनों फर्क है। ठंडा पानी होता है उसका टेम्परेचर जब घटना शुरू होता है और यानी कि घटना शुरू होगा और नॉर्मल जो होता है मतलब हीट जो होता है उसमें टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है ना। तो बर्फ को और गर्म पानी को एक साथ मिलाओगे तो एक दूसरे से उदासीन कर देगा, यानी कि टेम्परेचर लेवल कर देगा। सेम तरीका से जैसे अम्ल और क्षार, अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है आप जानते हो, पहले भी पढ़ा चुके हैं। अम्ल क्षार आपको ट्वेल्थ में पढ़ना नहीं है, इससे पहले वाले ही क्लासेस में पढ़ना होता है। तो अम्ल और क्षार जब एक साथ मिलेंगे तो उदासीन बना देगा। जैसे कि मीठा और खट्टा, खट्टा और मीठा जब एक साथ मिलाते हैं तो खट मिट्टी बनता है, तो आधा मीठा आधा खट्टा लगता है, यानी कि एक दूसरे से और एक लेवल तक मिलाने पर एक दूसरे से उदासीन कर देता है, है ना। आप एक लेवल में दो रंगों को मिलाओगे तो व्हाइट बन जाएगा, पता ही नहीं चलेगा रंग कहाँ गया, ठीक है। उसी तरह से कहता है उदासीनीकरण ताप क्या है, स्थिर, यानी कि स्थिर तापक्रम एवं आयतन पर एक ग्राम तुल्यांक अम्ल या क्षार को पूर्णतः उदासीन करता है। तो जितना ताप उत्सर्जित होता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उदासीनीकरण ताप कहते हैं। समझ में नहीं आया, समझिए। देखो अम्ल जो होता है, क्षार क्या होता है, देखो उदासीन जो होता है, उदासीन ये समझिए, उदासीन जो होता है ये इसका पीएच वैल्यू सात होता है, इसका पीएच वैल्यू सात होता है। अगर और अम्ल का जो अम्ल होता है, अम्ल, वह अम्ल जो होता है, अम्ल का पीएच वैल्यू सात से कम होता है। क्या होता है, सात से कम। और जो क्षार होता है, क्षार को सात से अधिक होता है, सात से अधिक। देखो उदासीन सात होता है, अम्ल सात से कम होता है, क्षार सात से ज्यादा। अब देखो अम्ल और क्षार को आपस में मिलाएँगे एक एक ग्राम, भाई अम्ल और क्षार को हो सकता है कि अम्ल का वैल्यू छह हो और क्षार का वैल्यू एक हो, मतलब एक लेवल का। जब जब दोनों को मिलाएँगे तो इसका वैल्यू क्या बनेगा, सात, है ना। यानी कि दोनों को मिलाएँगे, मिलाएँगे यानी कि हो सकता है इसका वैल्यू थ्री हो, यानी कि अम्ल का वैल्यू थ्री हो और इसका वैल्यू आपका कितना हो, फोर हो, मतलब ऐसा कि उदासीन एक फोर लेवल, तो दोनों जुटेगा तो कितना बनेगा, सात। यानी कि इस अम्ल और क्षार के एक एक ग्राम तुल्यांक मिलाने पर जो उष्मा उत्सर्जित होता है, क्या कि जब दोनों मिलेगा तो उष्मा, जैसे कि गर्म पानी को चाहे या गर्म लोहे को अगर ठंडा पानी में डाल दो सुसियाता है, उष्मा एकदम भाप निकलता है, ठीक है ना। तो उष्मा जो भी निकलेगा, जो भी ताप निकलेगा, उसे हम कहते हैं उदासीनीकरण ताप, ठीक है। तो वही कहता है स्थिर तापक्रम एवं आयतन पर एक ग्राम, एक ग्राम तुल्यांकी अम्ल या क्षार को, अम्ल या क्षार को पूर्णतः उदासीन करता है। एक ग्राम अम्ल या क्षार पूर्णतः उदासीन करता है।
और इससे जितना ताप निकलता है, तो जितना ताप उत्सर्जित होता है उसे हम क्या कहते हैं, उदासीनीकरण ताप कहते हैं। तो समझ में आया, ये क्वेश्चन बहुत ही है, ये क्वेश्चन 2016 के एग्जाम में पूछा गया है। मेरे मित्र ये सब क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, अब लोग सर 100 क्वेश्चन पढ़ा रहे, क्या गारंटी है इसी में से आ जाएगा। आप ही बोलो, एक बार सोचना दिमाग से कि आपका दिमाग कितना सोच सकता है। आपका दिमाग किसी भी एक सब्जेक्ट का 100 शॉर्ट क्वेश्चन से ज्यादा याद नहीं रख सकता। आपको खुद पता है याद रखना और याद करना दो अलग चीज है। याद रखने की बात है, याद करने की बात नहीं है। तो आपका दिमाग जो है, किसी का भी दिमाग बता रहा हूँ, ट्वेल्थ के बच्चे का जितना दिमाग होता है उतना ही ना, ऐसे थोड़ी एलियन बन जाएँगे थोड़ी ना, कंप्यूटर थोड़ी सेट हो जाएगा। तो याद रखना मेरे दोस्त, आपका दिमाग 100 शॉर्ट क्वेश्चन से ज्यादा आप फिट नहीं कर सकते हो आपके एग्जाम के लिए। 80 से 100 क्वेश्चन कोई भी बच्चा याद कर सकता है, इससे ज्यादा नहीं। मान लो यह क्वेश्चन आप नहीं लेते हो, अपने से याद करते हो, क्योंकि एग्जाम देना तो याद तो करना पड़ेगा। तो क्या अपने से जो 100 या 80 क्वेश्चन याद करो उसकी गारंटी है क्या आने का एग्जाम में? बोलोगे सर तो नहीं। तो याद रखना, जब अपने से जो याद करोगे उससे और हम देंगे उसमें फर्क क्या है। आप पहली बार पढ़ रहे हो और हमारे यहाँ ऑनलाइन में लाखों पढ़ रहे हैं और हम 8 साल से पढ़ा रहे हैं, तो मेरा एक्सपीरियंस ज्यादा काम आएगा आपके तुलना में। इसलिए यहाँ पे 100 क्वेश्चन आपका जो दिमाग एब्जॉर्ब कर सकता है उतना ही हम क्वेश्चन देते हैं और उससे आपको आराम से 10 में 10 क्वेश्चन यहाँ से आ जाएँगे। अगले क्वेश्चन है, यहाँ पे नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन बंधुता कार्बन से कम होता है क्यों? मेरे भाई दोस्त, नाइट्रोजन और कार्बन दो वस-, आ, दो पदार्थ है, तो कहता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन बंधुता है वो कार्बन की तुलना में कम होता है, यानी कि नाइट्रोजन कम होता है, इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधन, ठीक है ना, बंधन लिख देते हैं, बंधन कमजोर होता है, यह कम होता है किसकी तुलना में? कार्बन की तुलना में, कार्बन की तुलना में, की तुलना में। क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन में ना क्वेश्चन है समझना। नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन बंधुता जो होता है, बंधन जो होता है कम होता है इलेक्ट्रॉन की तुलना में, सॉरी इलेक्ट्रॉन कार्बन की तुलना में, कार्बन की तुलना में, ठीक है। क्यों, इसका रीजन बताइए। देखिए, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन बंधुता इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता जो होता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है। किस पे? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है। हुंड के नियम अनुसार अर्ध, अर्धभारा कक्ष और पूर्ण भारा कक्ष अधिक अस्थायी होता है। समझिए, हुंड के नियम के अनुसार अर्धभारा कक्ष और पूर्ण भारा कक्ष अधिक अस्थायी होता है। नाइट्रोजन में पी कक्षक अर्धभरा है, इसीलिए नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन बंधुता कार्बन से कम होता है। अब समझिए, यहाँ पे एक चीज है, सिंपल बात है कि जो बंधुता का नियम है, सिंपल कहा कि यहाँ पे बंधुता, बंधुता इलेक्-, आ, जो कहा गया नाइट्रोजन का कमजोर होता है, कम होता है किसके तुलना में, कार्बन की तुलना में। इसका रीजन क्या है, तो जो इलेक्ट्रॉनिक होता है ना, इलेक्ट्रॉन बंधुता इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है, ठीक है। तो हुंड के नियम के अनुसार अर्ध भरा हुआ कक्ष, अर्ध भरा हुआ कक्ष पूर्ण भरा हुआ कक्ष से अधिक अस्थायी होता है। समझिए, अर्ध भरा हुआ कक्ष और पूर्ण, अर्ध भरा हुआ कक्ष, पूर्ण भरा हुआ कक्ष, अर्ध भरा हुआ जो होता है ना, यहाँ पे थोड़ा सा एक चीज मिस हुआ है, अर्ध भरा हुआ कक्ष से, से होना चाहिए, अर्ध भरा हुआ कक्ष से पूर्ण भरा हुआ कक्ष अधिक अस्थायी होता है। मतलब अर्ध भरा हुआ कक्ष कम अस्थायी होता है और पूर्ण भरा हुआ कक्ष अधिक अस्थायी होता है। और नहीं, अर्ध भरा हुआ कक्ष से पूर्ण भरा हुआ कक्ष अधिक अस्थायी होता है। यानी कि जो पूर्ण भर जाएगा कक्षा, जो इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखते हैं तो ऑर्बिटल होता है, S orbital, P orbital, D orbital होता है ना। तो जो पूर्ण भरा हुआ कक्षा होता है, जो ऑर्बिटल होता है, वह अधिक अस्थायी होता है अर्ध भरा हुआ कक्ष की तुलना में। यही कहता है कि इलेक्ट्रॉन बंधुता इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर निर्भर करता है। हुंड के नियम के अनुसार अर्ध भरा हुआ कक्ष से पूर्ण भरा हुआ कक्ष अधिक अस्थायी होता है, ठीक है। लेकिन इलेक्ट यहाँ पे नाइट्रोजन के क्या होता है, नाइट्रोजन के पी कक्षक अर्ध भरा है और नाइट्रोजन के पी कक्षक क्या अर्ध भरा है, इसीलिए नाइट्रोजन क्या है, नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन बंधुता कार्बन से कम होगा, क्योंकि कार्बन में पूर्ण भरता है और इलेक्ट्रॉन में कम भरता है, इसीलिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन है यहाँ पे स्कंदन किसे कहते हैं, 2023 के एग्जाम में पूछा गया है। और कितना स्टूडेंट कहते हैं सर इतना इजी डिफिनीशन, इतना छोटा डिफिनीशन काहे लिखते हो आप। मेरे मित्र इस पर हज, मतलब कहने हजारों नहीं, मतलब <laughs> निकल जाता है, मतलब सालों का मेहनत है। एक दिन में ये सब नहीं होता है, एक दिन का ये क्वेश्चन नहीं है भैया, सालों से मेहनत करके बनाए जाते हैं, इसका जांच पड़ताल की जाती है, बोर्ड से पुष्टि कराए जाते हैं क्या सही है। क्योंकि आप गेस में देखोगे, बुक में देखोगे इसका डिफिनीशन जो अधिकतम टीचर लोग लिखवाते हैं हत्ता हत्ता लिखवाते हैं, बहुत बड़ा बड़ा लिखवाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ का डिफिनीशन बहुत छोटा मिलेगा। इसका रीजन है यह अपना से बनाया गया डिफिनीशन है, आपको टीचर के भाषा में अपने देहाती भाषा में लिखा गया है। अगर बुक का ही भाषा याद करना है तो फिर बुक से याद करो, फिर पढ़ने की क्या फायदा। टीचर के पास क्यों जाते हैं बच्चे, ताकि वहां पे जो मिले अपना लैंग्वेज में मिले, आसान भाषा में मिले, ठीक है। इसीलिए मेरे दोस्त अपना भाषा में। तो इसके अंदर क्या है, किसी भी कोलाइडी विलयन का अवक्षेपण में परिवर्तन होने की क्रिया को।
किसी भी कोलाइडी विलयन में या विलयन का अवक्षेपण में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को स्कंदन कहते हैं। किसी भी कोलाइडी विलयन क्या, किसी भी कोलाइडी विलयन का अवक्षेपण, किसी भी कोलाइडी विलयन का अवक्षेपण में परिवर्तन होने की प्रक्रिया तो क्या कहते हैं हम लोग? स्कंदन कहते हैं। बात यहाँ है मेरे मित्र, बहुत इजी क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन देखो, और प्लीज डेली आपको शाम को सात से आठ, आठ से नौ क्लास चलता है, और बहुत सारे लाइव में बच्चे हैं, लेकिन हम इस किसी को भी देख नहीं सकते, ठीक है। एक और चीज, इस सब का पीडीएफ नोट्स मिल जाएँगे, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और अभी तक आपने पीडीएफ नोट्स नहीं लिया है, लेने के प्रयास कीजिए। क्रेज कोर्स भी आ चुका है, 299 का क्रेज कोर्स है ऑल सब्जेक्ट का, फटाफट लेने के प्रयास कीजिए। मेरे मित्र एक साथ और आपको बता दें, अभी तक टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किया, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस संडे से, मतलब आज सैटरडे कल संडे, आपको संडे से ही शुरू हो जाएगा क्लासेस। संडे से टेस्ट डेली शुरू होगा, डेली एक टेस्ट चलेगा नौ बजे नाइट में तीस मिनट का, और उसको ज्वाइन करना है। ऐप डाउनलोड कीजिए kkg classes का प्ले स्टोर से, जहाँ पे निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट का टेस्ट सीरीज है, उसको लेने का प्रयास कीजिए। और जो बच्चा पीडीएफ लिया उनके लिए भी, नहीं लिया उनके लिए भी, जो बच्चा पीडीएफ नोट्स नहीं लिया है लेने के प्रयास करना, और टेस्ट सीरीज भी। अगला क्वेश्चन है, झाग प्लावन विधि से किस प्रकार के अयस्कों का सांद्रित किया जा सकता है? झाग प्लावन विधि मतलब आप देखिएगा साबुन और सर्फ को जब हम लोग ऐसी करते झाग बन जाता है। हम लोग बचपन में खेलते थे, शैम्पू जियान करते थे, आ, क्या शैम्पू या सर्फ को बाल्टी में पानी रख देते थे और उसको, उसको खूब चलाते थे तो पूरा झाग बन जाता था। और झाग को नहाते समय ऐसे देखते थे, अगर ऐसे लगते हाथ पर देखो इतना है, ठीक है, उसका उड़ाते थे कि झाग होता है, ठीक है। तो वही कहा गया है झाग प्लावन विधि द्वारा किस प्रकार के अयस्कों का, अयस्क जो होता है बहुत प्रकार होते हैं, ठीक है ना, किस प्रकार के अयस्कों का संधारण किया जा सकता है। मेरे मित्र आपको बता दें, झाग प्लावन विधि द्वारा वैसे धातु के लिए प्रयोग की जाती है जिन्हें अयस्क के कण तेल द्वारा, तेल द्वारा और अशुद्ध जल द्वारा भीग जाए। मतलब देखो समझिए, मतलब वैसा धातु जो पानी में और पानी में और तेल में वो धातु मिल जाए या भीग जाए, वैसे धातु के लिए यह विधि प्रयुक्त है। ऐसा नहीं कि कोई धातु उसमें डाल दिए भीगता ही नहीं है। कोई भी धातु देखिएगा पानी में डाल दीजिएगा पानी का फर्क नहीं पड़ता है, हाँ या ना। कोई धातु अगर पानी में डाल दीजिए पानी में भीगेगा ही नहीं, तेल में भीगेगा ही नहीं, तो भीगेगा नहीं तो फिर इसका नियम का कोई पालन नहीं होगा। तो ये कहता है झाग प्लावन विधि वैसे धातु के लिए प्रयुक्त किया जाता है जिनके अयस्क, क्योंकि अयस्क से ही धातु बनता है। जैसे लोहा जो हम लोग देखते हैं, लोहा चाहे एल्युमिनियम, एल्युमिनियम कैसे बना? बॉक्साइट से बनता है। जिंक बनना कैसे? जिंक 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 जो कॉपर पेराइट होता है, कॉपर कैसे बना? Copper pyrite, zinc oxide, zinc zinc oxide से बनता है। बहुत प्रकार के आपको मिलेंगे जैसे लोहा, लोहा कैसे? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सिडेराइट, इससे बनता है। बहुत सारा जो भी धातु इसका एक अयस्क होता है जिससे धातु प्राप्त की जाती है। लड्डू कैसे बना? लड्डू अब अब आप जैसे एग्जांपल हम लोग लड्डू कैसे बनता है? तो लड्डू छोटे छोटे बुनिया से बनता है, है ना। समोसा कैसे बना? मैदा और आलू मिलाकर समोसा बना। देखिए कोई वस्तु बनता है तो उसमें बहुत सारा सब्सटेंस मिला रहता है, ठीक है ना। तो ये कहा झाग प्लावन विधि वैसे धातु के लिए प्रयुक्त किया जाता है जिनके अयस्क के कण, जो अयस्क के कण होता है छोटा छोटा, तेल द्वारा या अशुद्धियों जल द्वारा भीग जाए, तेल के माध्यम से भीग जाए या जल के माध्यम से भीग जाना चाहिए, ठीक है ना। जिंक ब्लेड यानी कि जिंक अयस्क है, जिंक ब्लेड, गैलेना यानी कि पीबीएस, गैलेना, कॉपर पेराइट आदि अयस्क का सांद्रण इस विधि द्वारा कर सकते हैं। अब देखो जिंक ब्लेड, जो जिंक ब्लेड अयस्क है किसका? जिंक का अयस्क है। यहाँ पे पीबीएस गैलेना, ठीक है, गैलेना, उसके बाद copper pyrite, copper pyrite copper का अयस्क है, ठीक है ना। यानी कि कॉपर आप जानते हो, कॉपर आप देखे होंगे, तांबा देखे होंगे, तांबा कॉपर, ठीक है ना, जिंक, लोहा, तो लोहा को या एल्युमिनियम को इस विधि द्वारा नहीं कर सकते क्योंकि वो भीगता ही नहीं है। वही कहता है कि झाग प्लावन विधि द्वारा वैसे धातुओं को सांद्रित किया जाता है जिनके अयस्क के कण तेल अथवा जल में क्या हो, भीग जाए, भीग जाए, जैसे zinc plate, galena, copper pyrite आदि अयस्कों का सांद्रण इस विधि द्वारा कर सकते हैं। सिंपल डेफिनेशन है और इसे इजी डेफिनेशन कहीं नहीं मिलेगा। मेरे दोस्त अगर आपके घर में कोई टेंथ आर्ट्स के बच्चा पढ़ रहे हैं उनके लिए भी क्लासेस हैं। शिक्षा सेतु टेंथ एक यूट्यूब चैनल है शिक्षा सेतु टेंथ, उस पर आप जाइएगा ना तो क्लास टेंथ और आर्ट्स का पढ़ाई होता है, शिक्षा सेतु टेंथ, ठीक है ना। इस पर आपको क्लास टेंथ का पढ़ाई होता है, तो आपसे रिक्वेस्ट है जाइए, जो भी टेंथ के बच्चे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास चल रहा है, और इसका पीडीएफ नोट्स लेना चाहो ऐप पर लोगों निन्यानवे रुपया मिल जाएगा, ऑल सब्जेक्ट क्रैश कोर्स है एक सौ निन्यानवे का, उसको ले सकते हो आप, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है एनिलीन दुर्बल भस्म है, व्याख्या करें। जो एनिलीन होता है दुर्बल होता है क्यों? एनिलीन जो होता है दुर्बल भस्म होता है क्यों, इसका कारण क्या समझिए। एनिलीन जो होता है, एनिलीन जो होता है एलिफैटिक एमीन की तुलना आप तुलना में दुर्बल भस्म होता है। देखो जे एनिलीन का जो आपको फिगर क्या होता है मैं बना देता हूं। एनिलीन जो बनता है इस तरह से, ये बेंजीन का हम बना रहे हैं, ये बेंजीन हुआ, ये क्या हो गया बेंजीन, ये बेंजीन बना। बेंजीन में किसी भी एक जो कोना है उस पर क्या लगा देना है, एमीन लगा देना, किसी कोना पर तो एमीन लगा दीजिए, एन एच टू लगा दीजिए, ये बेसिकली एनिलीन बन गया। तो सिंपल कहा गया एनिलीन जो है, कहा एनिलीन है एलिफैटिक एमीन की तुलना में दुर्बल भस्म होता है, क्योंकि बेंजीन इलेक्ट्रॉन आकर्षित, आकर्षक है। बेंजीन क्या है? इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है, यानी कि यह क्या करेगा? आकर्षित करेगा। तथा अनुनाद के कारण नाइट्रोजन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्म बेंजीन रिंग की ओर खींचा जाता है, जिससे नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जा, घट जाता है। अब देखो समझ में आएगा आपको कैसे। जैसे कि देखो यहाँ पे हम बनाए, यहाँ बनाते हैं, ये आपका क्या है? बेंजीन है, बेंजीन है, है ना, बेंजीन का स्ट्रक्चर फार्मूला है। जब इसमें क्या करेंगे हम यहाँ पे एमीन जोड़ देंगे, N H two, N H two जोड़ेंगे, ये बन गया एनिलीन। पहले बेंजीन था, एन एच टू जोड़ते हुए एनिलीन बन गया। और क्या कहता है कि जो यह नाइट्रोजन परमाणु है, इस पर इलेक्ट्रॉन जो है, इस पर जो इलेक्ट्रॉन उपस्थित है वह इसके लिए खींच लेगा बेंजीन, ये खींचता है, आकर्षित करता है, और खींचेगा तो क्या होगा, अनुनाद में कमजोर पड़ जाएगा यह, और कमजोर पड़ जाएगा तो क्या करेगा, तो बेचारा टूटेगा, तो टूटेगा तो बाईस, और यहाँ पे जब खींचेगा तो इस पर इलेक्ट्रॉन बंधुता घट जाएगा। तो वही कहता है एलीन एलिफैटिक एमीन की तुलना में दुर्बल होता है, क्योंकि यहाँ पे बेंजीन इलेक्ट्रॉन आकर्षक है, बेंजीन इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला उसमें क्षमता होता है, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। तो बेंजीन क्या करेगा, एमीन से जो आपको एमीन कहा एन एच टू है, इससे इलेक्ट्रॉन को खींचेगा अपनी ओर, आकर्षक है। तथा अनुनाद के कारण, अनुनाद के कारण नाइट्रोजन पर उपस्थित, देखो नाइट्रोजन, क्योंकि एमीन जो होता है, एमीन और बेंजीन जुट कर एनिलीन बनता है, एन एच टू एमीन है, एमीन में नाइट्रोजन होता है, एन एच टू, एन मतलब नाइट्रोजन, एच मतलब हाइड्रोजन। तो एन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्म, क्योंकि जो एन पर इलेक्ट्रॉन है, मैंने वहां पे फिगर बताया, इलेक्ट्रॉन युग्म बेंजीन रिंग की ओर खींचा जाता है, मतलब खींच जाता है। क्या करता है, इलेक्ट्रॉन पर जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होगा, यह क्या करेगा, यह खींचेगा, बेंजीन की ओर खींचा जाएगा, खींचे जाते हैं, जिससे नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व घट जाता है, जिससे क्या होगा, नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन जो है इस पर भाई इलेक्ट्रॉन घट जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कौन खींचा, बेंजीन खींच लिया, इसलिए नाइट्रोजन पर जो इलेक्ट्रॉन घनत्व घट जाएगा तो भाई यहाँ क्या हो जाएगा, एनिलीन दुर्बल भस्म हो जाएगा, क्योंकि भाई ये तो कमजोर पड़ गया, और जब तक बेंजीन के साथ एमीन नहीं जुटेगा एनिलीन बनेगा कैसे, आया ना, इसीलिए दुर्बल होता। समझ में तो आ गया होगा, दो बार पढ़ोगे फटाफट समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आपसे रिक्वेस्ट है फटाफट एक बार शेयर कर देना, और आपसे रिक्वेस्ट एक और है कि प्लीज टेंथ वाले और आर्ट्स वाले बच्चे को भी बताइए, और हमारे यहाँ डिफिनीशन जो मिलेगा सबसे सटीक मिलेगा। और ऐसा डिफिनीशन अगर किसी ऑफलाइन टीचर में, अगर ऑफलाइन क्लासेस में अगर मिल रहा है तो वह टीचर हमसे नोट्स ले रखा है पक्का, क्योंकि हम अधिकतम टीचर को नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अधिकतम अगर टीचर को अगर मेरा नोट्स से अगर मैचिंग है उनका नोट्स, यानी कि वह नोट्स हम ही बनाकर उनको भेजे हैं, सिंपल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पी नाइट्रो नाइट्रोफिनॉल और एम मिथाइल फिनॉल से अधिक अम्लीय क्यों होता है?
पी मतलब पारा, ठीक है ना, तो पारा नाइट्रोफिनॉल पारा मिथाइल फिनॉल से अधिक अम्लीय है। समझ में नहीं आया, समझिए। क्वेश्चन जो कहा गया आपसे कि आपको पारा नाइट्रोफिनॉल जो है ये अधिक है, अधिक अम्लीय है, अधिक अम्लीय है, अम्लीय है किसकी तुलना में, पारा मिथाइल फिनॉल से, यानी कि पारा मिथाइल फिनॉल से, पारा मिथाइल फिनॉल से ज्यादा अधिक अम्लीय है पारा नाइट्रोफिनॉल। तो पारा नाइट्रोफिनॉल मिथ आप पारा मिथाइल फिनॉल से अधिक अम्लीय क्यों है, चलिए जानते हैं। देखिए पारा नाइट्रोफिनॉल पारा मिथाइल फिनॉल से अधिक अम्लीय होता है क्योंकि, क्योंकि पारा नाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन आकर्षक करने वाला समूह अधिक प्रभावी होता है। क्योंकि पारा नाइट्रोफिनॉल में, आप समझना, पारा नाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन को खींचने का अधिक क्षमता होता है और जिसके पास इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता होता है वो ज्यादा अम्लीय होता है। जिस तरह अभी बताया मैंने में, एनिलीन में, एनिलीन का बंधुता कमजोर होता है क्योंकि उसमें बेंजीन इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है, तो बेंजीन ज्यादा प्रबल हो जाता है और एनिलीन कमजोर पड़ जाता है। इसीलिए कहा गया कि पारा नाइट्रो मतलब पी वहां पे छूट गया, वहां इधर आए, देखो यहाँ पारा, क्योंकि पारा नाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाला समूह अधिक प्रभावी होता है, यानी कि खींचने में ज्यादा वो सक्रिय होता है। किसी किसी का देखिएगा टीम ज्यादा फुर्तीला होता है, जैसे अभी मैच चल रहा है इंडिया और न्यूजीलैंड का, तो न्यूजीलैंड वाला बहुत फुर्तीला है, वो अब एको को कैच मिस नहीं करता है, ठीक है ना, और इंडिया खूब करता है। तो ये कहा गया भले मारने में तेज है, तो ये कहता है इसमें ज्यादा प्रभावी, प्रभावी होता है, सक्रिय होता है। तो कहा पारा नाइट्रो, नाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला समूह अधिक प्रभावी होता है, जबकि यहाँ पे मिथाइल, जबकि पारा मिथाइल फिनॉल में मिथॉक्सी समूह इलेक्ट्रॉन देने, देने का, इलेक्ट्रॉन देने का कमजोर प्रभाव होता है। मतलब ये इलेक्ट्रॉन लेता नहीं है, देता है, और उल्टा पड़ गया। अब इलेक्ट्रॉन देगा तो बेचारा कमजोर हो जाएगा, है ना, इलेक्ट्रॉन देगा तो कमजोर ही तो हो जाएगा। तो वही कहता है कि पारा नाइट्रोफिनॉल में इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाला जो समूह है अधिक प्रभावी होता है, जबकि आपको पारा मिथाइल फिनॉल में क्या करता है, फिनॉल में मिथॉक्सी समूह इलेक्ट्रॉन देने से या देने से कमजोर प्रभाव होता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन को लेता नहीं है या इलेक्ट्रॉन का कमजोर प्रभाव रखता है, इसीलिए बेसिकली क्या है, पारा नाइट्रोफिनॉल अधिक अम्लीय है पारा मिथाइल फिनॉल की तुलना में, ठीक है, समझ में आया ना। आगे बढ़िए, अगले क्वेश्चन है बेंजीन, बेंजीन देखो ये सब ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक है, याद रखना। क्वेश्चन है बेंजीन के नाइट्रोसन की विधि का वर्णन करिए। क्वेश्चन 2018 के एग्जाम में पूछा गया है। बेंजीन के नाइट्रोसन, बेंजीन के मैं फिगर थोड़ा बना देता हूं, अच्छा लगेगा। बेंजीन इस प्रकार से बनते हैं मेरे मित्र, याद रखना।
लड्डू पार दीजिए, बेंजीन बन गया। अगर ऐसे भी नहीं बनाना चाहे तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं बेंजीन को। छह बॉन्ड है, एक बॉन्ड के छोड़कर डबल बॉन्ड लगा दीजिए, आपका बन गया बेंजीन। ठीक है, तो बेंजीन कहा गया, बेंजीन के नाइट्रोसन की विधि का वर्णन करें। नाइट्रोसन का विधि क्या है? तो बेंजीन को जब सांद्र नाइट्रिक अम्ल एवं सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four के साथ अभिक्रिया कराया जाता है तो बेंजीन पर नाइट्रेशन होता है। यानी कि जब बेंजीन की अभिक्रिया, जब बेंजीन की अभिक्रिया दो वस्तु, एक तो आप कर सकते हैं यहाँ पे सांद्र नाइट्रिक अम्ल, सांद्र नाइट्रिक अम्ल यानी कि H N O three, H N O three, या सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four, H two S O four से अभिक्रिया करा सकते हैं। क्वेश्चन सिंपल है, जब बेंजीन की अभिक्रिया सांद्र नाइट्रिक अम्ल या सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से कराते हैं या कराया जाता है तो क्या होता है, बेंजीन का नाइट्रेशन होता है, बेंजीन का नाइट्रेशन होता है। तो बेंजीन का नाइट्रेशन कैसे होगा देख लीजिए। तो बेंजीन इधर बनेगा तो इस तरह से बनेगा, ये बेंजीन हुआ, लेकिन इस पर क्या होगा, नाइट्रेशन हुआ, यानी कि आपको NO2 जो है किसी न किसी एक बॉन्ड पर घिरेगा, तो इसमें से किसी बॉन्ड पर डाल दीजिए NO2, NO2, इसका बेंजीन का नाइट्रेशन और कुछ बाहर निकलेगा जो जल के रूप में होगा, H2O जल के रूप में। मेरे मित्र सिंपल बात है, जो क्वेश्चन है कि बेंजीन का नाइट्रेशन की विधि का वर्णन करें, तो यह जो होता है बेंजीन को जब, बेंजीन के जब सांद्र नाइट्रिक अम्ल या सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाता है तो बेंजीन का नाइट्रेशन होता है। तो जब अभिक्रिया बेंजीन है, बेंजीन की अभिक्रिया एच एन ओ थ्री या एच टू एस फोर से कराए हैं तो क्या बेंजीन का नाइट्रेशन हुआ, क्योंकि बेंजीन पर नाइट्रोजन समूह, नाइट्रोजन ऑक्साइड समूह जुड़ा, देखो एन ओ टू जुड़ा और इसमें जल बाहर निकल गया, इसी को बेंजीन का नाइट्रेशन कहेंगे। अब आपको यह जो अभिक्रिया है, नीचे भी अभिक्रिया दे रखे हैं, ठीक है ना, इसको हम लोग बोलेंगे नाइट्रोबेंजीन। ये जो है नाइट्रोबेंजीन इसको बोलते हैं, इसको नाइट्रेशन हुआ यानी कि नाइट्रोबेंजीन और जल बाहर निकल गया। तो अभिक्रिया नीचे दिया हुआ है, डिफिनीशन दो लाइन का है, कोई दिक्कत नहीं। ऑर्गेनिक का डिफिनीशन और इजी होते हैं, ठीक है। आगे चलिए अगले क्वेश्चन देखो। क्वेश्चन कहता है कि सल्फर, क्वेश्चन है कि सल्फर एस एफ सिक्स बनाता है जबकि एस सी एल सिक्स नहीं, क्यों? जो सल्फर होता है भाई, सल्फर जो है आपका, जो एस सल्फर, सल्फर जो होता है यह क्या करता है, दो चीज बना, एक बना सकता है एस एफ सिक्स बना सकता है, लेकिन एस सी एल नहीं बना, सी एल सिक्स नहीं बनाता है। क्यों भाई? सल्फर है तो यहाँ एफ के साथ खुश है, इससे देखो होता क्या है, ऐसा भी होता है, कुछ एग्जाम्पल, बहियात एग्जाम्पल है देता हूं मैं, ठीक है। अब न चिड़ैया उड़ी बाज उड़े वाला बा, राज कर सोना हो माहौल बदले वाला बा। चलो देखा जाओ, जो सल्फर है वो एफ से प्यार करता है, भाई एफ के साथ खुश है, उस एफ से ब्याह करेगा, फ्लोराइड से ब्याह करेगा। और जो सल्फर है क्लोराइड से उसको माने क्लोराइड हो सकता है उसका बहन हो, तो बहन से थोड़ी अब शादी कर लेगा, इसीलिए नहीं बनाता है, सिंपल समझ लो, ठीक है। तो क्लोराइड है उसका हो सकता है कि दोस्त का गर्लफ्रेंड हो, इसलिए नहीं बनाता है। <laughs> ऐसा नहीं कि दोस्त का गर्लफ्रेंड मेरा गर्लफ्रेंड, ऐसा नहीं होता है। दोस्त का गर्लफ्रेंड आपका गर्लफ्रेंड, ऐसा नहीं। दोस्त का पत्नी आपका पत्नी नहीं, दोस्त की माँ आपकी माँ, दोस्त के पिताजी आपकी पिताजी, दोस्त की सिस्टर आपकी सिस्टर, लेकिन दोस्त की पत्नी आपकी पत्नी नहीं हो सकती। इसी तरह देखो यह फ्लोराइड जो है, सॉरी सल्फर जो है फ्लोराइड के साथ अपना संबंध बना लेता है, मतलब प्यार कर लेता है, उसके साथ खुश रह पाता है। लेकिन क्लोराइड के पास नहीं, क्योंकि क्लोराइड की उसकी पत्नी है, किसकी, उसकी दोस्त की, इसलिए उसके साथ नहीं रह पाती है। इसीलिए सल्फर जो है एस एफ सिक्स बना पाता है, पर इस यहाँ पे एस सी एल सिक्स नहीं बना पाता। क्यों, रीजन बताइए। देखिए फ्लोराइड का साइज छोटा होता है, जो फ्लोराइड होता है, देखो ये fluoride, fluoride, chloride, bromide, iodide, ये चारों के चारों क्या है, हाइड्रोजन का चार गो बेटा है, हाइड्रोजन होता है। और हाइड्रोजन है जो, हाँ हाइड्रोजन, ठीक है ना, वेपर पर हेपर डाला वो गाना एक है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन एक होता है नहीं जो शादी ब्याह में जलता है, वो हाइड्रोजन की बात नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो फ्लोराइड का साइज छोटा होने के कारण सल्फर फ्लोराइड के साथ क्या करता है, अभिक्रिया कर अस्थाई बन जाते हैं। भाई ठीक है, जो कमजोर आदमी होता है उस पर शोषण करके अपना शामिल कर लेता है। जैसे देखो जो कमजोर देश होता है उस पर आक्रमण करके बड़का देश हुआ उसको खींच के अपने में मिला लेता है, हाँ या ना। बड़का देश है, बड़ा चाइना है, अगल बगल के छोटी छोटी देशों को आक्रमण कर लेता है और अपने में मिला लेता है, हाँ या ना। तो उसी तरह से कहा फ्लोराइड का साइज छोटा होने के कारण सल्फर फ्लोराइड के साथ क्या करता है, अभिक्रिया कर अस्थाई एस एफ, आप एस एफ होना चाहिए, एस एफ सिक्स बनाता है, पर क्लोराइड का साइज बड़ा होता है। अब भाई जो बड़ा देश है, अब चाइना सोचेगा कि भारत को आक्रमण करके ले जाए, हैं, हम लोग हमने चूड़ी पहन के तो नहीं बैठा है, साड़ी पहन के बैठा है, हमने बिहार वाला था एक धा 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 चल लेके चल, बेंच से मारेंगे, कोई <laughs> कोई कलमे चला के मारेगा, कलमे से भोंकना शुरू कर देगा। अरे बिहारी, बिहारी को भाई औजार कुछ हो, कलम को भी औजार बना लेता है, है ना। तो बिहार के बॉर्डर ऐसे पड़ता भी है, बिहार का बॉर्डर थोड़ा सा मतलब चाइना में तो कम लग, नहीं लगता है, सिक्किम, बिहार से सिक्किम लगता है, ने क्या लगता है, पश्चिम बंगाल। आ, देगा भोंकने लगेगा, शुरू कर देगा, हो गया, <laughs> एकदम हुर्र कर जाएगा। ये तो जाकर वहां पे एकदम सब आदमी खाता है, चमगादड़ खाता है ना, और पिलुआ पता सब खा जाता है, और यहाँ जाकर वहां पे गोप गोप के खत्म कर देगा, आंखें गोप देगा सबको जो। हाँ, इसलिए <laughs> बिहार से, इसलिए भारत तो चोरी बन के बैठा नहीं है। तो क्लोराइड जो है भारत है, फ्लोराइड जो है छोटा मोटा म्यांमार है, अगल बगल का देश है, छोटी छोटी देश होता है। हम हिस्ट्री पढ़ाते नहीं है, हिस्ट्री की बात नहीं लाएँगे, ज्योग्राफी की बात नहीं लाएँगे, क्योंकि ज्योग्राफी पढ़ना होता है। तो बेसिकली फ्लोराइड बेचारा कमजोर है, इसके आकार छोटा है, इसलिए चाइनावा आकर इस पर आक्रमण करके ले गया, इसलिए सटा लिया, तो इसलिए क्या बना गया, एफ सिक्स बना लिया, एफ होता है एफ, ठीक है, एफ सिक्स बना लिया। लेकिन क्लोराइड का आकार बड़ा है, तो भाई बड़ा के पास कौन आएगा, किसको हिम्मत है, है लत खाना है, इसलिए पर क्लोराइड का साइज बड़ा होने के कारण आप सल्फर क्लोराइड की अभिक्रिया नहीं कर पाता है, सिंपल डेफिनेशन। ठीक है, आगे मजा, आज तो मजा आ रहा होगा पढ़ने में गर्दा वाला। देखो तबीयत खराब होते हुए भी क्लास हम क्लास में कोई कंप्रोमाइज नहीं कर रहे हैं, बस आपसे रिक्वेस्ट बस यही होता है, बस आपके दोस्त दस बच्चे पढ़ रहे होंगे, लेके आओ। क्वेश्चन है वीओडी और सीओडी से आप क्या समझते हैं? वीओडी क्या है, सीओडी क्या है, समझो, ठीक है ना। वीओडी और सीओडी से क्या है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन दो हजार उन्नीस के एग्जाम पूछ ले है। एक मिनट में दोस्त, चलिए बीओडी और सीओडी से आप क्या समझते हैं इसको समझिए। तो पहले वीओडी समझते हैं। जल में, जल में घोलित ऑक्साइड की मिलीग्राम में वह मात्रा जो एक लीटर जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ के पांच दिन तक बीस डिग्री सेल्सियस ताप पर विघटित, विघटन के लिए आवश्यक है, वीओडी कहलाता है। कुछ समझ नहीं आया होगा आपको, हमको पता है समझ में कुछ नहीं आया होगा, मैं आपको बताता हूँ। हम्म, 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 हम्म। दिल धड़काता केहू के प्यार में। चला देखो मेरे दोस्त, क्वेश्चन है वीओडी। वीओडी जल में क्या करता है, वीओडी क्या है, तो जल में घोलित ऑक्सीजन की मिलीग्राम में वह मात्रा, क्योंकि जो जल होता है उसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों होता है, आपको पता होगा, क्योंकि हाँ जो जल होता है एच टू ओ होता है, इसमें ऑक्सीजन का एक मात्रा होता है और वन इस टू टू का अनुपात होता है, one is to sorry two is to one का अनुपात होता है, टू इस टू टू जो होता है हाइड्रोजन होता है, एक जो होता है ऑक्सीजन होता है, ठीक है ना, समझिएगा इस चीज को। तो कहा जल में घोलित ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की मिलीग्राम में वह मात्रा, भाई ऑक्सीजन का तो एक ही मात्रा है इसमें, यानी कि एक पॉइंट ही ऑक्सीजन, यानी कि जल का एक कण होता है उसमें एक ऑक्सीजन, एक पॉइंट ऑक्सीजन होता है, उसी में मिलीग्राम होता है। तो ये क्या आ गया, जल के ऑक्सीजन में मिलीग्राम में वह मात्रा जो एक लीटर जल में उपस्थित। अब भाई सोचो, सोचो एक कण में एक मिली, एक मिली, आ, ऑक्सीजन होगा, एक लीटर जल की बात हो रही है, तो एक लीटर जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ के पांच दिन तक, पांच दिन तक बीस डिग्री सेल्सियस ताप पर विघटित होने के लिए या विघटित के लिए आवश्यक है।
समझ में नहीं है? देखो क्वेश्चन कहा गया कि जल में घुलित ऑक्सीजन की मिलीग्राम वह मात्रा है, यानी कि जल में अगर एक पॉइंट या जो एक पॉइंट घुलता है, एक कण जल का एक बूंद जल में दो हाइड्रोजन, दो कण हाइड्रोजन का एक कण ऑक्सीजन का रहता है, एक कण का ऑक्सीजन जो है तो ये कहा गया घुलित ऑक्सीजन की मिलीग्राम वह मात्रा है, यानी कि यह ऑक्सीजन वह मात्रा है जब एक लीटर जल में उपस्थित, एक लीटर जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ के पांच दिन तक, एक लीटर जल में जो कार्बनिक पदार्थ है उसको पांच दिन तक क्या करेंगे हम लोग, बीस डिग्री सेल्सियस पर विघटित करेंगे तो उसके बराबर आएगा, आवश्यक है, ठीक है ना, उसके बराबर होगा, इसको हम बीओडी कहते हैं। अब समझिए, अब सीओडी क्या है, तो यह जल में प्रदूषण के बाहर का मापक है। जो जल में प्रदूषक है उसको मापने के लिए हम सीओडी का उपयोग करते हैं। तो सीओडी है जल में, जल में प्रदूषक के बाहर का मापक है, जल में कार्बनिक पदार्थ के, कार्बनिक पदार्थ के ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण हेतु आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा के बराबर है। मतलब यह कार्बन क्या कर, मतलब सीओडी करता है, ये बेसिकली जल में जो प्रदूषक है उसका मापन करता है, ठीक है ना, उसका मापन करता है। और जल में कार्बनिक पदार्थ के ऑक्साइड हेतु आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा के बराबर होता है। ऐसे डिफिनीशन थोड़ा सा अजीब टाइप का आपको लगा होगा, पहली बार ही देखे होंगे, हमको लगता है पहले तो पढ़े नहीं होंगे आप लोगों को पता है चीज, तो इसको हो सकता है कि आपको कठिनाई हो, लेकिन क्या कर सकते हो, जहां पे मिठाई खाओगे थोड़ा सा आपको खट्टा चीज भी खाना तो पड़ेगा ना, कर सकते हो। तो दस क्वेश्चन आज क्लियर होता है, और मेरे दोस्त दस दस क्वेश्चन करके हंड्रेड क्वेश्चन क्लियर होगा। मेरे मित्र ऐप डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ नोट्स के लिए नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन का भी तैयारी शुरू हो गया है और फिजिक्स का होना शुरू हो चुका है, तो chemistry भी चालू हो जाएगा, मैथ भी चालू हो जाएगा, बायो भी चालू हो जाएगा, सबका चालू हो जाएगा। समय आपको शाम को सात से आठ क्लास चलता है, आठ से नौ क्लास चलता है। और अभी तक जो भी क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किए हैं, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कीजिए। ऐप पर मात्र दो सौ निन्यानवे का क्रैश कोर्स है, पूरे उस क्रैश कोर्स में आपको पीडीएफ नोट्स के साथ ऑल सब्जेक्ट का क्लासेस चलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का, और ये क्रैश कोर्स आपको साढ़े चार सौ प्लस लाने के लिए काफी है। मेरे मित्र ऐप डाउनलोड कीजिए, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Thank you watching for this video.